6 नवंबर 2020 का मामला है आज, यानी कि और मेरे साथ खड़े हुए हैं हमारे उदयपुर संभाग के वरिष्ठ पत्रकार प्रकाश जी शर्मा। प्रकाश जी शर्मा नेशनल इंटरनेशनल अखबारों के प्रमुख संपादक भी रह चुके हैं। पत्रकारिता की जहां बात करें, प्रकाश जी शर्मा लगभग 25-30 सालों से एक्सपीरियंस है। इसीलिए तो इतने एक्सपीरियंस होने के बाद में ही तो कई सारे बड़े बड़े अखबारों का आप संपादक रहे, चाहे वो दैनिक भास्कर हो, आप पाली में भी रहे, उदयपुर से भी आप संपादक रहे, इस तरह से कई सारी बातें बाड़मेर में भी संपादक रहे। मैं प्रकाश जी का परिचय मैं आप लोगों को इसलिए दे रहा हूं कि हिंदुस्तान के अंदर अभी एक नई पत्रकारिता और विवाद विवाद चल रहा है, जिसका नाम है अर्णब गोस्वामी, R Bharat electronic media news channel R Bharat के जो गोस्वामी है, अर्नब गोस्वामी, हम सब देख रहे हैं कि चार दिन पहले अर्नब गोस्वामी को पुलिस उठाकर ले गई, आज भी अर्नब गोस्वामी जेल में बंद है। प्रकाश जी शर्मा मेरे साथ एक वरिष्ठ पत्रकार हैं और अर्नब गोस्वामी सब जानते हैं कि उसने पालघर में साधुओं का हत्या महाराष्ट्र में कर दी थी, तो वहाँ उसने मुद्दा उठाया था। फिर एक सुशांत सिंह राजपूत की हत्या हो गई थी, जिसको वहाँ बॉम्बे की पुलिस ने सुसाइड डायरेक्टली घोषित कर दिया बिना किसी। तो कुल मिलाकर प्रकाश जी भाई साहब, जिस तरह की पत्रकारिता अर्नब गोस्वामी जी कर रहे हैं, क्योंकि आप भी प्रिंट मीडिया के महारथी हो, मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का हूँ, आप मुझे जानकारी दें कि अर्नब गोस्वामी सही है या गलत, और क्या महाराष्ट्र सरकार को अर्नब गोस्वामी को जेल में डालना चाहिए क्या?
छोगालाल जी, अभी वास्तव में काफ़ी ज्वलंत मुद्दा है ये, और आपने एक अच्छा प्रश्न इस बारे में उठाया है। अगर केवल हम अर्नब गोस्वामी के मामले को अगर देखते हैं तो इसके दो पक्ष हैं, हमें दोनों पक्षों की ओर जाना पड़ेगा इसमें, क्योंकि पत्रकारिता कहती है कि हमको पक्ष और विपक्ष दोनों की बात को जानना चाहिए, उनको समझना चाहिए और उनको प्रमुखता देनी चाहिए। अगर आप पक्ष को छापते हैं तो विपक्ष से भी आपको बात करनी चाहिए, तभी जाके आपको एक अच्छा निर्णय आपके सामने आएगा। और हो सकता है कि जब आप विपक्ष से बात करते हैं तो पक्ष की कई सारी बातें गलत ठहर सकती, गलत हो सकती है, तो उसमें हम आमूलचूल परिवर्तन कर सकते हैं या उसको कई सारी स्टोरी को हम रोक भी सकते हैं जो गलत साबित हो सकती है। हम आते हैं अब अर्नब के मामले में। अर्नब ने जो इश्यू उठाए, जैसा आपने बताया कि पालघर वाला है, सुशांत वाला केस है, कर्ण कंगना रनौत वाला केस है, उसके बाद उसके उसके बाद में भी इसने कई सारे इश्यूज जो हैं वो उठाए हैं। अच्छा है, पत्रकारिता में ये एक अच्छा संकेत है कि इस तरह के इश्यू उठाने चाहिए। अगर आ, कोई पत्रकार अगर नहीं उठाता है, किसी मामले में नहीं जाता है, तो किसी न किसी को तो इसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए कि हम डेप्थ में जाए। पत्रकारिता ये कहती है कि हमें गहराई में, डेप्थ में जाना चाहिए, उसके बारे में पता लगाना चाहिए। हो सकता है कि कोई चीज़ जो गलत हो, जो चीज़ ऐसा सोचा जा रहा है कि इसमें कोई दम नहीं है और वो एक बड़ा मामला बन के उजागर हो सकता है, है ना। जैसे एक स्कूल का एक मुद्दा था कि वहाँ पे एक बच्ची के साथ में एक दुष्कर्म हुआ और कई सारे आरोप लगे, बाहर से कौन आया, कैसे आया, और बाद में पता चला कि वो स्कूल का ही एक जो स्टूडेंट था वो इसके अंदर इन्वॉल्व पाया गया। ये बात, ये हकीकत जब सामने आई, जब पत्रकार इस स्टोरी के पीछे पड़े, उसकी गहराई में गए। तो अर्नब एक काम अच्छा कर रहे हैं, आर भारत का जो है उन्होंने जिम्मेदारी संभाली है, तो जो इश्यूज जो वो उठा रहे हैं बहुत अच्छे उठा रहे हैं। दूसरा जो पक्ष है इसके अंदर कि आ, आ, जो आरोप लग रहे हैं उनके ऊपर कि वो दूसरे जो पक्ष हैं उनको ज़्यादा नहीं सुन रहे हैं, ये पक्ष जो है उनको सुनना चाहिए और बड़े अच्छे तरीके से अर्नब को सुनना चाहिए। और जैसा आरोप लगता है कि अगर दूसरा पक्ष अपनी बात भी रखता है तो अर्नब अपनी अपने जो है वो उन पे हावी हो जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। पत्रकारिता में सबको बोलने का और पूरी आज़ादी का मौका दिया जाना चाहिए। दूसरा ये है कि भाषा थोड़ी जो है वो संयमित होनी चाहिए। जो आरोप उन पे लग रहे हैं कि आ, कई सारी जो भाषा जो इन, जो इस्तेमाल होती है उसमें कि हमारा कोई कुछ नहीं उखाड़ सकता या सोनिया गैंग है, या सोनिया सेना है और राहुल गैंग है, तो दूसरे चैनल में इस तरह की भाषा आमतौर पे नहीं सुनी जाती है।
हाँ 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 हाँ।
तो जो कुछ लोग हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं, तो मेरा भी ऐसा मानना है कि हमने भी मेरे तीस साल के पत्रकारिता के इतिहास में मैंने इस तरह की भाषा न तो अखबार में कभी लिखी हुई पाई, न मैंने किसी चैनल में कि भाई सुनी इस तरह की। तो ये थोड़ा सा, लेकिन जो वो काम कर रहे हैं, जो इश्यू उठा रहे हैं, उसकी उनकी तारीफ़ की जानी चाहिए कि इस तरह के मुद्दे जब उठेंगे तभी हकीकत सामने आएगी।
वेरी गुड दोस्तों, आज मेरा कोई लेना देना नहीं है अरुण अर्नब गोस्वामी से, लेकिन हम लोग, मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से हूँ, प्रकाश जी भाई साहब भी अब पिछले दो साल से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का काम कर रहे हैं, जिसका नाम है लाइव राजस्थान। आप लाइव राजस्थान के प्रमुख एडिटर हैं, प्रमुख संपादक हैं, जो कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, जो पूरे उदयपुर संभाग में लाइव राजस्थान चलता है। हम लोग इसलिए बात कर रहे हैं कि आखिर आर भारत कहीं एकदम गलत तो नहीं है। तो दोस्तों, वो एकदम वास्तव में गलत नहीं है। पत्रकार एक खोजी पत्रकार होता है, क्योंकि जो पुलिस होती है, पुलिस चलती है सरकार के इशारों पर। मान लो जहाँ कांग्रेस की सरकार है तो ज़्यादातर जो कांग्रेस का मुख्यमंत्री है अपने अपने आइडियोलॉजी के अधिकारी को पुलिस अधिकारी बनाता है, पूरा राजस्थान संभालता है। उसी तरह से हर एक प्रांत का व्यक्ति, जिस जिस प्रांत का जो मुख्यमंत्री है, जिस पार्टी का मुख्यमंत्री है, वो अपने, अपनी बात माने ऐसे पुलिस अधिकारी को हेड ऑफ बनाता है। तो ये बात तो सर्वविवादित है, क्योंकि आपको ध्यान है तो जब अ, केंद्र में सरकार थी कांग्रेस की और मोदी जी की सरकार थी इधर गुजरात में, तो अमित शाह को भी पुलिस ने बंद कर दिया था। पुलिस के पास एक बार तो पावर है उसको उठाने का। प्रकाश जी, अमित शाह जो भारत का गृह मंत्री आज की सर, भारत सरकार में आज भारत का गृह मंत्री है, उसको भी आज से 15-20 साल पहले सीबीआई द्वारा केस कर दिया और गिरफ्तार कर दिया। तो यानी कि पुलिस के पास सच झूठ का कोई मत पैमाना नहीं होता। एक बार पुलिस किसी को भी उठा सकती है। आप मेरे को पुलिस की कार्रवाई के बारे में भी समझावें।
<laughs> देखिए, ये ऐसे तो ये बहुत एक बड़ा इश्यू है इसके अंदर, क्योंकि कई तरह कई तरह की तस्वीर होती है।
हाँ हाँ।
एक अच्छी तस्वीर भी होती है, बुरी तस्वीर भी होती है।
हाँ।
अच्छे पुलिस वाले भी होते हैं, बुरे पुलिस वाले भी होते हैं। बुरे पुलिस वाले होते हैं तो आमतौर पे हम अखबार में पढ़ते हैं कि उनके खिलाफ भी कार्रवाई होती है, उनको सस्पेंड भी किया जाता है, लाइन हाजिर भी किया जाता है, कई सारे रिश्वत के मामले में भी वो पकड़े जाते हैं।
हाँ हाँ।
पुलिस का जो रवैया है वो आम लोगों में अच्छा क्यों नहीं, इसके बारे में भी चर्चा होनी चाहिए। क्योंकि आमतौर पे पुलिस जो है वो जो कार्रवाई करती है वो अच्छे जो लोग हैं उनके खिलाफ ज़्यादा करती है।
हाँ हाँ हाँ।
जो बुरे लोग हैं वो जैसे जुआरी है, अगर उसको एक बार गिरफ्तार कर लिया उसके बाद में वो आम, उसके बाद में वो पूरे शहर का दादा बन जाता है। अगर किसी ने एक बार अपराध कर दिया उसके बाद में वो उस एरिया का दादा बन जाता है, उस शहर का दादा बन जाता है। हिस्ट्री शीटर बनना तो ऐसा हो गया है कि मेडल मिलना है, मतलब उसको मेडल मिल जाता है कि उसके बाद तो जो हाँ उसके लिए कि वो उसको मेडल मिल जाता है कि वो तो अब कुछ भी कर सकता है।
हाँ जो जो दा, जो दादा है उसके लिए।
तो ये पुलिस का ये रुख होना चाहिए कि इस तरह के जो लोग हैं उनको ज़्यादा हाईलाइट नहीं करें, है ना। अगर आप ज़्यादा उसको हीरो बनाओगे, ज़्यादा उसको तवज्जो दोगे तो वो और हीरो बनेगा और और ज़्यादा अपराध की ओर वो अग्रसर होगा। तो हमारी बात ये चल रही थी कि पुलिस की जो कार्यप्रणाली है वो किस प्रकार की होनी चाहिए। तो जो ये समाज में जो अच्छे लोग हैं उनको कोऑपरेट करना चाहिए, उनसे सहायता लेनी चाहिए, उनसे सहयोग लेना चाहिए और उनको सहयोग देना चाहिए। आज आदमी आज भी डरता है, आज भी किसी के बारे में जानकारी देने से, अगर उसके मोहल्ले में कोई गुंडागिर्दी हो रही है या कहीं पे कोई अपराध हो रहा है तो आम आदमी पुलिस को सूचना देने से आज भी डर रहा है। जबकि कई लेवल पे पुलिस अफसरों की इस बारे में मीटिंग हो चुकी है। कई बार लोग जब जनता को बताया जा जा चुका है कि आप लोग पुलिस को सहयोग कीजिए, आपको आपका कहीं पे भी नाम जो है ना नहीं आएगा, गुप्त रखा जाएगा।
हाँ हाँ।
इसके बाद में भी नाम जो है वो पता चल जाता है अपराधियों को और कार्रवाई होने से पहले वो लोग वहाँ पहुँच जाते हैं। तो ये जो बड़ी विडंबना है कि एक जो पुलिस जिस पे विश्वास होना चाहिए उस पे जनता विश्वास कर ही नहीं पा रही है, अभी तक विश्वास नहीं कर पा रही है।
मतलब कहने का मतलब ये है कि पुलिस को तालमेल अच्छे लोगों से करना चाहिए, लेकिन वो हो नहीं पा रहा है। पुलिस गुंडे बदमाशों के यहाँ ज़्यादा जाती है, पुलिस गुंडों के यहाँ ज़्यादा बैठ जाती है, ऐसा माहौल पूरे हिंदुस्तान में है। तो फिर मैं बात कर रहा हूँ कि यानी कि जैसे
नहीं, इसमें ये एक पक्ष इसमें ये है कि ये सारे पुलिस वाले ऐसे नहीं है, इसमें एक बहुत अच्छा परसेंटेज जो है ना अच्छे पुलिस वालों का है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
आप उसको मतलब नब्बे फीसदी से ऊपर जो है अच्छे पुलिस वाले वो कार्रवाई करना चाहते हैं, वो एक सोच लेके आते हैं समाज के लिए कि हम जो है बेटियों की रक्षा करेंगे, समाज की रक्षा करेंगे, है ना, सबकी रक्षा करेंगे, वो लेके आते हैं, संकल्प लेके आते हैं और करते हैं।
हाँ हाँ।
लेकिन जो दस फीसदी है ना वो जो है ना एक मछली जो है पूरे तालाब को गंदा कर देती, उस तरह का मामला हो जाता है।
मतलब कई सारे पुलिस वाले अच्छे हैं और आजकल तो जितने भी आरपीएस एसपी, डीवाईएसपी, एडिशनल एसपी और नए नए लोग थानेदार बने जिनमें यंगेस्ट हैं।
हम्म।
तो यंगर्स लोग तो चाहते हैं कि कुछ बदलाव आवे, अच्छा काम करे।
बदलाव हो।
आज से चालीस साल पहले के लिए पुलिस अधिकारी को देखते थे जिसकी बड़ी बड़ी मूछें होती थी, मूछें देखते ही आदमी डरता था, कोई उससे बात नहीं करना चाहता था। लेकिन स्मार्ट पुलिस अब आई है।
वो इसका कारण ये है कि देखो अभी जो एग्ज़ाम्स हो रहे हैं ना, जो परीक्षाएँ हो रही है वो आरपीएससी करती है और आपको दे पता होगा कि आज भी को सिर्फ कांस्टेबल के लिए परीक्षा हो रही है, है ना।
हाँ हाँ हाँ।
आज छः नवंबर है, है ना, आज दो तीन दिन के लिए कांस्टेबल की परीक्षा होगी।
हाँ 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 आज छः नवंबर बीस बीस। ओके।
इसमें आपको पद कितने हैं? साढ़े पाँच हज़ार सिर्फ, साढ़े पाँच हज़ार पद है और परीक्षा कितने दे रहे हैं?
अच्छा।
सत्रह लाख लोग इसके लिए परीक्षा।
ये राजस्थान में सत्रह लाख रुपए एग्जाम,
हाँ, राजस्थान में सत्रह, हाँ सत्रह लाख जो बच्चे हैं वो इसके लिए एग्जाम दे रहे हैं वो। तो आप ये समझ सकते हो कि जो पाँच हजार जो चुन के आएंगे कांस्टेबल के लिए वो क्रीम होंगे, है ना। उन्होंने कितनी पढ़ाई की होगी, कितने समझदार होंगे, ब्रिलियंट होंगे, तब जाके वो पढ़ के आएंगे। तो मेरे
मतलब मतलब मेरा मतलब ये है कि अब वो वो दिन गए जो कोई एसपी चाहता है कि मेरे बीस आदमी भर्ती कर लूं।
नहीं नहीं, वो संभव ही नहीं है। वो तो वो वो किसी भी हाल में संभव नहीं है, क्योंकि आरपीएससी का एग्जाम होगा, उसकी जो है वो वरीयता लिस्ट, मेरिट लिस्ट बनेगी, उसके आधार पे वो आएंगे। उसके बाद में भी सेकंड फेज में उनका फिजिकल एग्जाम होगा, फिजिकल एग्जाम में वो पास होंगे, उसके बाद में इंटरव्यू होगा और उसके बाद में वो उसके उसमें आ पाएगा।
तो पुराने जमाने में तो यार भर्ती हो जाती थी।
तो हाँ, वो तो सबकी होती है, टीचर में भी होती थी, या चाहे आप आपके जो है नर्सिंग में भी होती थी कि जिसने आपने डिप्लोमा ले लिया, टीचर्स में जिसने बीएड कर लिया, तो वो तय था कि उसको नौकरी मिल जाती थी कि भाई आ जाओ अब आपको ले लेते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म
अब वो है नहीं, अब एग्जाम देने हैं। तो लाखों लोग जब एग्जाम में बैठते हैं और आते हैं, और जो चुनता है आदमी तो वो क्रीम ही होगा ना, वो समझदार होगा, पढ़ाई लिखाई।
हम्म।
तो आप जो बात कहना चाह रहे थे कि जो अभी जो लड़के आ रहे हैं, जो सब इंस्पेक्टर आ रहे हैं या इंस्पेक्टर बन के आ रहे हैं, है ना, डीवाई जो आरपीएस जो बन के आ रहे हैं, तो वो ब्रिलियंट होते हैं।
हाँ।
वो उनकी समझ जो उनका जो थॉट होता है ना, वो बड़ा उनका जो लेवल है ना वो बड़ा होता है, उनका सोचने का तरीका जो है उनका बड़ा होता है।
ओके ओके ओके।
अभी जो आईएएस हो रहे हैं, पहले के जो आईएएस थे, अभी जो आईएएस हो रहे हैं, उनमें लाख दर्जे का अंतर है। उनके सोचने का जो तरीका है ना वो बदल गया है ना।
हाँ मैं, मैं- मैंने भी कई सारे आईएएस ऐसे देखे हुए हैं कि मान लो कोई नेता गलत काम के लिए फ़ोन करता है तो कई कई सारे आईएएस ये कह देते हैं सर ये मेरे से काम नहीं होगा, आप भले मेरा ट्रांसफ़र कर दो।
हाँ। हम्म। नहीं हो जी जी, बस यही है, क्योंकि वो जो उनका सोचने का जो तरीका है ना वो बदल गया उनका। वो समाज को बदलने के लिए आए हैं, वो जब इस एग्ज़ाम में बैठते हैं या जब इस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, तब एक संकल्प उनके दिमाग में होता है कि मेरे को इसके लिए जाना है, इस समाज को बदलने के लिए जाना है, ये काम करने के लिए जाना है। तो जब वो आता है तो उसी दिशा में वो काम को, अपने काम को रखता है।
तो तो यार भाई साहब, ये ये जो बात बार मैं फिर बात वही करता हूँ, क्योंकि आज छः छः नवंबर है 2020 है वो जो अर्नब गोस्वामी को पुलिस, महाराष्ट्र पुलिस ने बंद कर दिया है, और एक कोई वो परमवीर सिंह, परवीर, परमवीर सिंह, परमजीत सिंह को उसके खिलाफ हो गया है। तो इस तरह से क्या पुलिस किसी पत्रकार को उठा सकती है क्या यार, इस तरह से?
देखिए, अगर कानून सबके लिए समान है, अगर कोई अपराध करता है, चाहे वो पत्रकार है, चाहे वो डॉक्टर है, चाहे वकील है, चाहे कोई भी है, तो कानून सबके लिए बराबर है और गिरफ्तार कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन इस मामले में क्या हुआ है कि जिस तरीके से अर्नब गोस्वामी ने इस मामले को, जो पालघर का है, चाहे वो कंगना रनौत का है और सुशांत का, ये सब महाराष्ट्र के ही मामले थे सारे।
हाँ। हाँ, सभी महाराष्ट्र।
तो महाराष्ट्र की पुलिस उसके मतलब उनके खिलाफ हो गई, महाराष्ट्र की एक तरीके से सरकारी एक तरीके से खिलाफ हो गई, क्योंकि ऐसा प्रतीत हो रहा था कि अर्नब गोस्वामी और उनके जो रिपोर्टर्स है और उनके चैनल है, उनकी जो रिपोर्ट्स है, उनसे ये प्रतीत हो रहा था कि वो भी महाराष्ट्र के खिलाफ में है, महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ में है। तो दोनों तरफ से तनातनी हुई। तो एक पुराना जो मामला था सुसाइड का, दो साल पुराना, उस केस को वापस रीओपन करके और उसको गिरफ्तार कर लिया। ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि ये दुखद है कि अगर इस तरह का गिरफ्तारी पुराने मामलों में अगर खोल दी जाती है और गिरफ्तारी कर दी जाती है तो आ, मामले उठाने वाले जो जो गहराई से जो मामले जो मुद्दे होते हैं उसको उठाने वाले नहीं रह पाएंगे, और जो जो चैनल जो दूसरे जो पत्रकार हैं वो भी इसके बारे में सोचेंगे फिर।
वेरी गुड दोस्तों, प्रकाश जी शर्मा वरिष्ठ पत्रकार हैं, वरिष्ठ हम जो लाइव राजस्थान के संपादक है, एडिटर है। हम लोग वही बात कर रहे हैं कि जिस तरह से महाराष्ट्र सरकार ने अर्नब गोस्वामी को पकड़ा है, बंद कर दिया है, ऐसा नहीं करना चाहिए। कारण कि फिर तो पता नहीं यार, ये तो वही बात हो गई जिस तरह के इमरजेंसी के अंदर जब इमरजेंसी लगी थी, इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी लगाई थी तो कई सारे पत्रकारों को बिना किसी कारण के जेल भेज दिया था, पकड़ लिया था। तो ये तो यार आज़ाद देश है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। हम लोग भी पत्रकार हैं, हमारी अपनी बात होनी चाहिए, कुछ उनको देखना चाहिए। नहीं तो हम जैसे खोजी पत्रकार जो कई सारे, देखो मामले तो कई सारे दबा दिए जाते हैं, हम सब लोग जानते हैं, कि मर्डर तो क्या है, लेकिन पुलिस वाले धाराएँ हेर पर करके उसको दबा देती है। अगर हम जैसे पत्रकार, किसी खोजी पत्रकार, कई सारे हिंदुस्तान के अंदर कई पत्रकारों ने तो कई सारे ऐसे मामले उठाए हुए हैं यार, और लोगों को जेल भेज रखा है, जबकि पुलिस ने, प्रशासन ने नहीं किया, किसी सरकार का प्रतिपक्ष का नेता आवाज़ नहीं उठाता है, तो मीडिया तो आवाज़ उठाता है। तो मीडिया को दबाने की आवाज़ को किसी भी प्रशासन को, चाहे वो बीजेपी की गवर्नमेंट हो, चाहे वो कांग्रेस की गवर्नमेंट हो, चाहे वो कम्युनिस्ट की गवर्नमेंट हो, पत्रकार के लिए तो कुछ
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, अगर पत्रकार अगर बिल्कुल ही अगर येलो येलो जर्नलिज्म करता है, अगर पीत पत्रकारिता करता है या किसी को ब्लैकमेल करता है तो इसके खिलाफ निश्चित रूप से कार्रवाई होनी चाहिए। हमारा भी यही मानना है कि इस तरह से कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन वो समाज के अगर मुद्दे उठाता है, असल मुद्दे उठाता है और वो मुद्दे किसी के खिलाफ जाते हैं, उनको लगता है कि ये मेरे खिलाफ में है और उसके खिलाफ अगर इस तरह कार्रवाई की जाती है तो ये नितांत रूप से गलत है, ऐसा नहीं होना
नहीं, जैसे कि इस अर्नब गोस्वामी ने आर भारत में वो पालघर का मामला, जहाँ दो साधुओं को भीड़ द्वारा पीट दिया जाता है और पुलिस शांति से खड़ी थी यार, वो भी महाराष्ट्र की पुलिस थी, गोस्वामी ने शायद वही आवाज़ उठाया।
बिल्कुल।
तो क्या ये आ, पुलिस को क्या करना चाहिए ऐसी जगह, मतलब मान लो कि पुलिस खड़ी है उन साधुओं के साथ और भीड़ उसको उसका मर्डर कर दिया यार।
देखिए, इसके अंदर फिर वही बात है कि ये क्या कि वृहद एक विषय है उसका कि पुलिस थी वहाँ पर उस समय, लेकिन ये भी देखना पड़ेगा कि लोग कितने थे, भीड़ कितनी थी, भीड़ कितनी अनियंत्रित थी, उनमें गुस्सा कितना था, ये भी देखना पड़ेगा कि जो हमारे पास में जो वीडियो आए, हम तो मौके पे थे नहीं, लेकिन जो वीडियो हम लोगों ने देखे हैं उसके अनुसार पुलिस तो वहाँ पर थी कम, लेकिन लोग ज़्यादा थे और वो इतने ज़्यादा उग्र थे कि पुलिस को ऐसा लगा कि हम अगर इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं या हम इसमें शामिल होंगे या करने इस उनको छुड़ाने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है हमारे पे अटैक हो जाए।
हाँ।
तो खुद के बचाव के लिए शायद पुलिस ने ऐसा नहीं नहीं किया, कुछ भी नहीं किया।
कुछ भी नहीं किया, कुछ भी नहीं किया।
और जैसा वीडियो में दिख रहा है कि पुलिस कर्मी कुछ जगह पे खड़े हुए दिखाई दिए और वो कर नहीं रहे हैं, साधु को खींच के लेके जा रहे हैं, उनको थप्पड़े लगा रहे हैं, लाठी लाठियाँ मार रहे हैं, पीट की मार रहे हैं, लेकिन उसमें इन्वॉल्व नहीं है।
हाँ, नहीं, लट पीट पीट के पीट पीट के मार रहे थे यार।
तो इस जगह पुलिस ने अपने खुद का बचाव करने की कोशिश की। अगर लेकिन ऐसा भी होता है, कई साले कई जगह मैंने देखे हैं कि चार पुलिस वाले होते हैं, वो भी चार सौ लोगों को भगा देते हैं, है ना, वो भी भगाते, लेकिन उसमें इतना दिल गुर्दा होना चाहिए कि हमारी जान चली जाएगी लेकिन हम एक बार कोशिश करेंगे उसको।
गुड,
वो कोशिश वहाँ पर मेरे ख्याल से देखी नहीं गई वो।
वेरी गुड. प्रकाश जी ने जैसे कहा ना कि पुलिस की ड्यूटी में मतलब पहले कहा जाता है, मान लो कि मान लो यार कहीं आपको वीआईपी ड्यूटी में लगाया है पुलिस की ड्यूटी कई सारे वीआईपी लगाती कि मान लो प्रधानमंत्री के साथ चार बॉडीगार्ड है साहब, तो बॉडीगार्ड अगर सामने आतंकवादी आ गए और बॉडीगार्ड खुद ही के जगह लो मारो, तो ये पुलिस की ड्यूटी नहीं होती है। तो महाराष्ट्र पुलिस ने कहीं न कहीं तो गलती की है कई सारे मामलों में।
बिल्कुल।
और सुशांत सिंह राजपूत की जहां बात करें तो दूसरे ही दिन पुलिस ने कह दिया ये तो आत्महत्या है साहब।
हम्म।
यार कैसे कह सकती है पुलिस यार, आत्महत्या तो कोई डॉक्टर घोषित करेगा यार।
हाँ सही है इसमें कि नहीं डॉक्टर भी अगर घोषित करे तो वो भी कई बार गलत साबित हो सकता है। ऐसा नहीं है कि उसकी वापस अगर इन्वेस्टिगेशन हो तो पता चले कि डॉक्टर्स की जो रिपोर्ट आई वो भी गलत हो सकती है, क्योंकि डॉक्टर ने जो रिपोर्ट दी है, जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट है, उसमें जो है ना वो श्वास रुकने से मतलब गला दबाने दबने से मौत होनी साबित हुई है।
हाँ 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 हाँ।
तो वो कैसे भी मतलब वो फांसी से भी हो सकता है और कोई गला अगर दबाए तो भी हो सकता है, लेकिन अगर हो सकता है कि दबाने के वक्त अगर कोई निशान नहीं रहे तो उसमें तो उसका पता नहीं चल सकता है इसमें। तो दोनों बातें इसके अंदर।
अच्छा, म- मतलब मैं अपने हाथ से गला दबाऊंगा और मर्डर करूंगा तो श्वास रुकने से ही होगी मौत तो। तो लेकिन उसके निशान आएंगे हाथ पे, गर्दन पे,
लेकिन उसमें नहीं, बिल्कुल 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 उसमें अगर जो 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 मृतक है वो कोशिश करता है अपने बचाव के लिए, है ना, तो वो हाथ भी चलाएगा, पाँव भी चलाएगा, तो सामने वाले के भी लगेगी, है ना, और वो भी उसके जो निशान है वो भी रहेंगे उसके, तो वो कहीं न कहीं वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में साबित हो जाते हैं।
फड़फड़ाने की।
अगर उसके नाखून लगे हैं इधर उधर तो उससे साबित हो जाता है कि ये हत्या का केस है, और इसी तरीके से उसका।
वेरी गुड। कुल मिला के बहुत बहुत धन्यवाद प्रकाश जी का भाई साहब का जो जानकारी दी कि हम दोनों पत्रकार हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के भी है, आपके पास दो दो पदवी है, प्रिंट मीडिया भी और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी, बड़ी खुशी की बात है। तो कुल मिलाकर महाराष्ट्र सरकार ने जो किया है वो बिल्कुल ही गलत किया है। इस तरह से किसी प्रकार पत्रकार को पुराने किसी फाइल खोल कर उसको बंद कर देना, ये बिल्कुल लगता है कि जानबूझकर उस पत्रकार को परेशान किया जा रहा है। धन्यवाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you.
Thank you sir, thank you. जय हिंद, जय मेवाड़। प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.